हाय हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, आज के Rail Karwaan में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की video mein hum janenge कि भारत की सबसे छोटी रेल यात्रा जो सिर्फ तीन किलोमीटर की है, इस सफ़र को पूरा करने में सिर्फ आठ मिनट का समय लगता है। तो आज की पूरी video इसी के ऊपर होने वाली है। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। Shortest train journey. भारतीय railway दुनिया में चौथी सबसे बड़ी रेल नेटवर्क है। देश के हर कोने में इसका नेटवर्क फैला हुआ है और हर दिन करोड़ों लोग अपने छोटे बड़े सफ़र के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि देश में एक ऐसा train route भी है जो केवल तीन किलोमीटर लंबा है और इसे पूरा करने में आठ मिनट का समय लगता है। जी हाँ, ये सफ़र इतना छोटा है कि आपके समझने के पहले ख़त्म हो जाता है। लेकिन फिर भी लोग इसके लिए ट्रेन से यात्रा क्यों करते हैं? आइए आज हम आपको बताते हैं भारत के सबसे छोटे रेल यात्रा के बारे में, जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है। भारतीय railway के इस सबसे छोटे रेल यात्रा को पूरा होने में केवल आठ मिनट का समय लगता है। इसमें दो स्टेशनों के बीच की दूरी को तय करने के लिए केवल आठ मिनट ही लगते हैं। railway का ये सबसे छोटा रेल यात्रा Nagpur और Ajani के बीच है। Nagpur और Ajani के बीच इन दो railway स्टेशनों की दूरी केवल तीन किलोमीटर है। भारत में किसी और दो railway स्टेशनों के बीच तीन किलोमीटर से कम की दूरी नहीं है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि Nagpur और Ajani के बीच तीन किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए भी कई लोग ट्रेनों का इस्तेमाल करते हैं। कितना लगता है किराया? आईआरसीटीसी की ऑफिशियल वेबसाइट के मुताबिक ट्रेन के माध्यम से Nagpur और Ajani के बीच आठ से नौ मिनट में यात्रा पूरी हो जाती है। इस यात्रा के लिए जनरल क्लास का किराया साठ रुपये है, स्लीपर क्लास का किराया एक सौ पचहत्तर रुपये, थर्ड एसी का किराया पाँच सौ रुपये, सेकेंड एसी का किराया सात सौ पचास रुपये है, तो फर्स्ट क्लास का किराया ग्यारह सौ पैंतालीस रुपये है। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि भारत की सबसे छोटी रेल यात्रा जो सिर्फ तीन किलोमीटर की है, इस सफ़र को पूरा करने में सिर्फ आठ मिनट का समय कैसे लगता है। अगर आज की video में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस video को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए। video देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी video में, तब तक के लिए बाय बाय।